हेले दूस्टेट निडूस में आप लोग का स्वागत है और कल की टेक नियूस भी जी हाँ वो भी ट्रेंड कर दी ती मैंने सोचाओ के अब हमने एक नया हैश्टेक निकाल दे हैश्टेक डेली ट्रेंडिंग रुवेस जी हाँ शायद से निकालना पड़ेगा किके लगातार 15 दिन से हमारी वीडियोज ट्रेंडिंग पर जा दिये बहुत बड़ी बात है बहुत बहुत शुक्रिये गरमा गरम टेक नियूस आज भी है दोस्तों आज तो बहुत गरमा गरम है वैसे रोजी गरमा गरम होती है और वीडियो दोस्तों Snapdragon 865, 765 और 765G वाले प्रोसेसर आ गए है डीटेल स्पेक्स आज उनके पूरे निकल गए मतलब फुल डीटेल स्पेक्स है मैं एक डेटिकरेट वीडियो बनाऊंगा अभी बताऊंगा तो बहुत लंबा हो जाएगा कल आएगा वीडियो जरू से देख लेगा ले को 200 Megapixels के कैमरा भी जो देखने को मिलेगा जी हां मतलब फिलाल के लिए Xiaomi Mi CC9 Pro और Mi Mix Alpha दो ही से फोन है जिन में 108 Megapixels के कैमरे का सपोर्ट है लेकिन 200 Megapixels के कैमरे वाले स्मार्टफोन भी हमें मिलेगे 2020 के अंदर लेकिन मुझे ज़्यादा गसालतान यह सब मार्केटिंग गेमिक है मैं इन में बिलीव ही नहीं करता हूं मैं इससे बिलीव करता हूं पोस्ट प्रोसेसिंग में पिच्चर गले करने के बाद वो कितना अच्छा प्रोसेस होता है यह कंपनी के हाथ में जैसे कि Google उनका अल्गोरित्म कितना मजबूत है 12 Megapixels का कैमरा दिया था उसने Spike की और Spike का जब नाम आता है तो चाइना का नाम तो जरूर आता है चाइना मशूर है इस मामले में और अभी दोस्तों बताया जारे कि एक ऐसी चाइनिस कंपनी है जो शेंजिन में बेच्ट है और उनका एक स्मार्ट वाच है SMW वाच M2 यह स्पेशली किट्स के लिए उन्होंने बनाई थी और हजारों ऐसे बच्चे है जो अभी यह वाच पहन रहे ग्लोबल इसका इसनेमाल किया जा रहे है एक सेक्योरिटी रिसर्च फर्म में उन्होंने इसा बता है कि यह जो स्मार्ट वाच है इसमें इतना बड november ढरेशन फिरी लोकेशन ट्रैक्स होरी है और जो कॉन्वीडिशन वो लोग अपने पैरेंट से करते गिया, और सेर्फरा आयाता लिसां लोगों के आप location of course settings में जाके उसके बाद भी location trace हो रहे ऐसा लोगों ने complaint किया है तो यहाँ पर दोस्तों फाइनली इंडिया में आज HMD ने अपने Nokia के एक नए smart TV को जो वो launch कर दिया है जिसको बोलते हैं सिर्फ Nokia TV इतना ही उन्होंने रखा है और 41999 42,000 रुपे की इसकी price है Flipkart पर 10 December से आप इसको जाके purchase कर सकते है वैसे 55 inch एक ही variant में एक ही size में आपको मिलता है 4K HDR Dolby Vision जैसे feature से Pure X Quad Core का processor है यह नयार तरीके का processor दोने दिया है 2.25 GB के आपको RAM मिलती है GBL वाले speakers और क्या कुछ नहीं आपको मिलता है तो 4999 stock Android है Android पाईए और बहुत ही जल्दी Android 10 भी आएगा लेकिन यार रखना है दोस्तों Nokia की जो phones या जो आप products लेते timely updates, good after sale service, brand value यही चीज़ जाजा तर लोग देखके लेते क्योंकि काफी अच्छी और reputation company है अब देखते हैं तीवी कितना चलता है मैं बहुत ही जल्दी unboxing करूँगा उसके लाब stay tune करूँगा तो यहाँ पर दोस्तों ISRO की तरफ से काफी बड़ी ख़बर आ रही है और अब दोस्तों लग रहा है ऐसा कि ISRO और NASA की बीच मेना कुछ तू-तू-मैमे यहाँ पर हो गई जिए यहाँ पर ISRO की जो चीफ है उन्होंने ऐसा कहा कि NASA जो बार-बार claim कर रहा है कि हमने विक्रम Lander को found किया है वो actually उन्होंने नहीं किया बलकि हमने बहुत पहले महिनों पहले ही हमने announce कर दिया था कि विक्रम Lander तो हमें मिल चुका है बस communicate नहीं हो पा रहा है और उस communication की help के लिए हमने नासा को contact किया था और नासा ने हमारी उस वक्त थोड़ी बहुत help की थी अब यहाँ पर दोस्तों ISRO के चीफ ऐसा बोलते है नासा ने विक्रम Lander नहीं found किया उन्होंने कुछ tweets बताई उनकी website पर भी उन्होंने कुछ proof दिया कि हमने बहुत पहले ही इस चीज़ को बोल दिया था लेकिन नासा बोलता है कि हमने विक्रम Lander डूना है जबकि एक इंडियन थे उन्होंने ही support किया था जब जाके नासा ने बताया कि हाँ यह exact location है वो भी इंडियन नहीं support किया था आपको क्या लगता है दोस्तों यह war जो ISRO और नासा की विक्रम शुरू हो गया ऐसे कुछ war war नहीं है बाई देखो यह ही होता है जब आप मीडिय इंटीग्रेटेट 5G के साथ में 4G का भी support आपको मिलेगा अब दोस्तों यहाँ पर बताया जाए कि इसमें 4500 mAh की बैटरी होगी अगर K20 से compare करेंगे उनने 4000 की थी तो इसमें 4500 mAh की बैटरी होगी और 30W का fast charger इस बार उनों में provide किया है अब यह दोस्तों एक गंटे में 4500 की बैटरी को फुल चार्ज करेंगा ऐसा शाओमी ने बताया है लेकिन दोस्तों अगर मी देखा जाए तो 5200 साथ इमेज की वेटरी वहां पर भी 30W का charger था और वो 65 मिनिट में चार्ज हो जाता है कितना वीर्ड है यह साड़े 4000 इमेज की बैटरी 30W एक गंडे में करेंगे अब वो पांचे दोस्ते शाओमी खुद अपने आप में खेल रहे हैं एनिवेज 6.67 इंच के आपको एक बड़ी से डिस्क्री भी मिलेगी जो 120Hz refresh rate के साथ में होगा और 64 Megapixel जो पीछी camera है quad camera जो primary होगा वो 64 Megapixel का होगा प्राइस भी 20-25 के बीच में होगी काफी promising लग रह है कि हमारे पास play store में जितने भी apps है उन में से 80% से ज्यादा जो apps है वो TLS से protected है TLS मतलब transport layer security मतलब आपकी phone में जब आप network पर जाते हैं और जो data जो traffic होता है वो आता है और जो जाता है आपके phone से network की तरू उसको Google ने कहा है कि बहुत ही ज्यादा हमने encrypted किया है सारी जानकरी हमारे पास है उसकी कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है कहां से जा रहा है कहां पर जा रहा है इसको हमने encrypt किया है तो जो attacks होते उन से Google ने कहा है कि protect करने के लिए हमारे पास ज्यादा power है पहले दोस्तो SSL का इस्तेमाल किया जाता था लेकिन यह अभी जो TLS आ है यह improved है जो Google ने ऐसा बता है कि हमारे जो play store में जो apps है उसमें से 80% से जाता जो apps है उन में इस तरह की security है तो सुनके मुझे बहुत ही अच्छा लगा कि हमारे phones में हम जो apps इस्तिमाल कर रहे है ऐसे कुछ apps मौजूद होंगे जिन में TLS security है क्या बात है तो यहाँप दोस्तों Motorola की तर Snapdragon 675 महीं पर कैंसल हो गया उसके बाद चार्ज भी कि रहें दूसरा कैंसल एक्सटाइब की स्टोरेज ठीक है डूल कैमरा फिर कैंसल 64 में पिसल का आप जो primary है वो तो सब में आजकल मिल रहा है और फिर एक दूसरा 8 मेंगा पिसल का 32 मेंगा पिसल के सेलफी है 4000 मिच की वैट जो कल से यानि कि 6 डिसमबर से लागो हो जाएगे जैसे कि ट्राइ का रूल है और वोड़ाफोन एटल ने अपने नए प्लांस लेके आये थे जो अप्टू 40% एक्सपेंसिफ हो गये थे एक्जिस्टिंग प्लांस अगर हम कंपैर करते हैं तो जियो ने भी अपने नए प् 25% एक्सपेंसिफ हो चुके लेकिन जियो ने ऐसा कहा है कि हमारे जो प्लांस अगर आप जो एटल वोड़ाफोन के बड़े हुए प्लांस से कंपैर करेंगे तो उनसे 25% चीप है तो थोड़ी जियो ने हमारी इज़त रख ली और खुद की इज़त रख ली वैसे अगर मैं बात करूं 39% कैसे ज्यादा है तो फर एक्जामपल अगर जो 399 वाला जो प्लान जो आप पहले करते थे 84 days के आपको वैलिटी मिलती थी 1.5 GB की डेटास आपको डेली मिलती थी तो वो अब हो चुका है 555 जिहां ऐसे ही दोस्तों अगर आप आगे देखेंगे तो 153 वाला ज करते तो 1000, 2000, 3000 कुछ extra minutes दिया है अलगले plants पर यह लाग हो है तो यहाँ पर monthly, yearly सारे plants यहाँ पर जियो ने लेकर आगे 39% जियो ने प्राइस बढ़ा है लेकिन जियो ने जैसे की एटल वोड़ाफ उन से 25% कम प्राइस रखा है तो यह चीज़ मुझे सही लगी है जाईए ज़र दोस्तों कल से लागो हो जाएगे रिचाज कर लीजी और यूज कर लीजी उसके बाद अब तक आप जो यूज कर रहे हैं वो म्यूजी के लिए है लेकिन रिब्रैंडेट करके थोड़े नए फीचर्स दालके आप वो हो चुका है टिक टॉक जी हाँ तो आज की रिच नूस देब घता है अब करते हैं और आज की रिच नूस पसना आगी अगर आपको पसना तो जब ज़रूर ज़र विडियो को लाइक करिए मैंसे आप लोग लिए डेली टेक नूस दाता रहूँगा आप लोगों को ऐसे ही अपिरेट करता होँगा मिलते है सब्सक्राइब करते हैं और आप सब्सक्राइब करते हैं और दोस्तों आज